नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा राज निगम और आप देख रहे हैं नौकरी अपडेट यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप RRB NTPC की रजिस्ट्रेशन नंबर को भूल चुके हैं या आपके पास RRB NTPC की रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आप कैसे फॉरगेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दी जाएगी। इस वीडियो के साथ बने रहिए और अभी तक इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी वीडियो इस चैनल पर आए वो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों देखिए, इस वेबसाइट का जो लिंक है, इस पेज का लिंक है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो दोस्तों देखिए, अब आपको हम बताते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ने करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा गया कि अनुदेश सबसे पहले इंस्ट्रक्शन आप पढ़ सकते हैं कि जो रेड कलर का जो बिंदु है, इस चिन्हित फील्ड अनिवार्य है, जो कि जो जो दिया होगा वो आपको फिल करना पड़ेगा। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर लिखा है कि पंजीकरण भूल गए हैं या फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर। तो दोस्तों हम आपको बता दें, यहाँ पर यहाँ पर प्रत्याशी नेम में जो आपका नाम होगा वो आप अपना नाम को फिल कीजिएगा, जैसे आप फॉर्म को फिल किए थे। और यहाँ पर जो जन्म की तारीख होती है वो आप फिल कर लीजिएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए, बगल में आप बॉक्स को देख पा रहे होंगे, यहाँ पर देखिए ये वाला बॉक्स देख पा रहे होंगे, इस पर ही करके अपना जन्मतिथि को फिल कीजिएगा। और यहाँ पर ईमेल आईडी जो फॉर्म को भरते समय दिए थे और यहाँ पर जो मोबाइल नंबर दिए थे वो आपको सब फिल कर लेना है। सब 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 सही जानकारी फिल करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा कि ये कैप्चा कोड ये दिखाई दे रहा है, आपको इस कैप्चा कोड को फिल कर लेना है। जो भी आपके मोबाइल में कैप्चा कोड आएगा या लैपटॉप में जिससे आप फॉरगेट कर रहे हैं, जिस डिवाइस से आप फॉरगेट कर रहे हैं, और आपको ये सब फिल करने के बाद प्रस्तुत सबमिट पर क्लिक करना पड़ेगा। तो दोस्तों देखिए, मैं अभी ये सब फिल कर, कर ये सब फिल करने पर जो मैसेज आता है वो अभी हम आपको दिखाते हैं। मैं उसको स्क्रीनशॉट करके रख लिया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो में पॉज करता हूँ। तो देखिए दोस्त, यहाँ पर देखिए, जैसे आप सबमिट करते हैं वहाँ पर, तो यहाँ पर आपको एक मैसेज आएगा कि आपको अपना पंजीकरण नंबर 48 घंटे के भीतर प्राप्त होगा। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जिनका मैं फॉरगेट किया हूँ, यहाँ पर इनका नाम है सज्जाद हुसैन और यहाँ पर देखिए इनका जन्म तारीख है और यहाँ पर ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर दिखाई देगा, जो कि मैं शो नहीं कर सकता हूँ। और मैं यहाँ पर देखिए जो दूसरा है, यहाँ पर देखिए सज्जाद हुसैन, यहाँ पर भी वही है। और मैं यहाँ पर देखिए एक बगल में एक और मैसेज आता है कि जैसा कि आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे, आपको एक ऐसा मैसेज आएगा जैसे आप सबमिट कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर नोट में लिखा गया कि आपको अपना पंजीकरण नंबर 48 घंटे के भीतर प्राप्त होगा, जो हम आपको वहाँ पर भी बताए हैं। दोस्तों देखिए, आपके जो ईमेल आईडी है या मोबाइल नंबर है उस पर मैसेज जाएगा कि आपका कौन सा जो पंजीकरण संख्या है वो आपको मिल जाएगा ईमेल आईडी पर। तो दोस्तों आपको ऐसे RRB NTPC का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है फॉरगेट करना है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही जानकारी आपको मिलती रहेगी। दोस्तों चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।